तो हमारे पास यहाँ पे दो tws है, जिसकी ये आता है Boult Klarity 3 और ये आता है जिसकी Triggr Apex S2। और जिसके हम प्राइस की बात करी जाए तो दोनों के प्राइस आपको बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस मिलता है। जिसकी इसकी प्राइस की बात करी जाए तो Triggr Apex S2 की, तो इसकी प्राइस आपको one thousand one hundred double nine rupees देखने के लिए मिलता है। और इसकी प्राइस की बात करी जाए तो Boult Klarity 3 का, तो इसकी प्राइस आपको two four double nine rupees के अंदर ये आपको मिलता है। लेकिन आपको दोनों में से कौन सा लेना बेटर रहेगा, कम वाले प्राइस रेंज के अंदर ये बेटर रहेगा या ज़्यादा पैसा पे करके आपको क्लैरिटी बेटर रहेगा? तो बिना स्किप करे लास्ट एंड तक देखते रहना। बीच के अंदर आप स्किप करोगे तो आपको कौन सा tws लेने का है वो आपको बिल्कुल भी मालूम पड़ेगा नहीं है। आज के इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे। आज चैनल आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए, क्योंकि जब हम इसी तरह का जो है टेक ऑफ रिलेटेड कंटेंट लेके आते रहते हैं। और इस वीडियो जो हम पे शुरू कर लेते हैं। बिल्ड क्वालिटी से स्टार्ट करें तो यहाँ पे आपको जो दोनों ही जो है कि इसकी build quality totally plastic build quality के अंदर यहाँ पे आपको मिलते हैं, जिसकी क्लैरिटी 3 के अंदर आपको जो स्मोकी मेटल कलर मिलता है और इसके अंदर आपको जो पर्पल कलर्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा जिसकी। और यहाँ पे हम देखिए तो क्लैरिटी की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको मिल जाएगी, ट्रिगर्स की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको मिल जाएगी। फिनिशिंग की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको जो डुअल टोन के साथ यहाँ पे आ जाता है, जिसकी Boult Klarity 3 यहाँ पे आपको जो सिल्वर्स और ग्रेइश कलर यहाँ पे आपको मिलता है, जिसके उसके वजह से स्मोकी मेटल यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे आपको पर्पल कलर्स यहाँ पे आपको मिलता है पूरा पूरा, और मैट फिनिश यहाँ पे दिया हुआ है जिसकी। और एलईडी की बात करी जाए तो एलईडी जो है Boult Klarity 3 के अंदर आपको स्ट्रिप लाइट मिलता है। ट्रिगर्स के अंदर आपको यहाँ पे एक छोटी सी एलईडीज मिल जाती है और दोनों के अंदर आपको जो टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है और काफ़ी दोनों ही जो है कॉम्पैक्ट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है जिसकी केस। और लीड की दोनों की बात करी जाए तो पहले हम बात कर लेते हैं जिसकी ट्रिगर की, तो आपको काफ़ी अच्छी लीड मिलती है जिसकी वन एंड से ओपन एंड क्लोज कर सकते हैं यहाँ पे आप यहाँ पे। और जिसकी इसकी लीड की बात करी जाए तो ऐसे कोई भी लूज नहीं है, स्प्रिंग लोडेड के साथ आता है। लेकिन यहाँ पे हम क्लैरिटी 3 की बात करी जाए तो इसकी भी लीड काफ़ी अच्छी मिलती है, स्प्रिंग लोडेड के साथ यहाँ पे आ जाता है जिसके वन एंड से एंड क्लोज कर सकते हैं। इसको भी आप, आप वन एंड से ओपन एंड क्लोज कर पाओगे जिसकी। और वेट की बात करी जाए तो यहाँ पे Boult Klarity थोड़े से मुझे लाइट वेट लगा यहाँ पे ट्रिगर्स के हम कंपेयर करी जाए तो। दोनों ही ईयरबड्स को हम शेक करके देखेंगे जिसकी कौन सा केस के अंदर परफेक्टली फिट आता है या लूज बैठता है जो है केस के अंदर ईयरबड्स। जिसकी दोनों ही जो है आप यहाँ पे जो है ना ईयरबड्स को कितना ही शेक कर लीजिए केस से तो गिरेगा नहीं है, काफ़ी अच्छे स्ट्रॉन्ग आपको मैग्नेट्स मिल जाती है। लेकिन आपको दोनों के अंदर राइट और लेफ्ट का सिंबल मिल जाता है। इनकी बात करीजिए तो ड्राइवर्स का डिज़ाइन कुछ इस तरह का आपको मिलता है, दोनों ही स्टेम डिज़ाइन के साथ यहाँ पे आ जाता है, जिसके Boult Klarity 3 के अंदर आपको जो है लाइन लाइन जैसा आपको डिज़ाइन मिलता है, बोल्ट की ब्रांडिंग मिल जाएगी, स्टार के अंदर आपको जो एलईडीज मिल जाएगी। और यहाँ पे हम देखें जाए तो प्लेन सा आपको यहाँ पे स्टेम मिलता है और यहाँ पे आपको ट्रिगर्स की ब्रांडिंग मिल जाएगी और यहाँ पे आपको जो एलईडी नोटिफिकेशन लाइट्स मिलेगी।
स्टेम लुक्स के बात करीजिए तो लुक्स में आपको Boult Klarity काफ़ी बेटर आपको लुक दे रहा है, जिसकी आपको बोल्ट की यहाँ पे आपको जो है ब्रांडिंग भी उसके वजह से काफ़ी उठ के एक फील आपको दे रहा है। इसके अंदर आपको सिंपल सा मिल रहा है, उसके वजह से एक फीलनेस की बात करीजिए तो इसके अंदर आपको नहीं दे रहा है जिसकी। और यहाँ पे हम वेट की बात करीजिए तो बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट के साथ यहाँ पे आ जाता है, दोनों ही ईयरबड्स है लाइट वेट। यहाँ पे हम देखिए तो दोनों के अंदर आपको जो है चार्जिंग पिन्स कुछ इस तरह का आपको देखने मिल जाता है, जिसकी आपको जो Boult Klarity के अंदर साइड की तरफ से आपको जो चार्जिंग पिन मिलते हैं और इसकी आपको जो यहाँ पे ऊपर की तरफ से आपको चार्जिंग पिन्स मिलती है। टिप्स की बात करिए तो टिप्स दोनों के अंदर आपको सिलिकॉन्स की टिप्स आपको मिलता है जिसकी, और काफ़ी अच्छा है जिसकी देखे जाए तो बिल्ड क्वालिटी। ड्राइवर्स की बात करिए तो Boult Klarity 3 के अंदर आपको जो है थर्टीन एम एम के बूमैक्स टेक बेस्ड ड्राइवर्स मिलता है। Triggr Apex S2 की बात करी जाए तो इसके अंदर आपको जो है टेन एम एम का डायनेमिक ड्राइवर्स के अंदर आपको मिलता है जिसकी। एंड फिटिंग्स को लेके बात करी जाए तो दोनों ही ईयरबड्स को हम अच्छे से यहाँ पे पहन लेते हैं, जिसकी दोनों ही साइड यहाँ पे हम पहन लेते हैं, जिसकी कंफर्ट जो है ना यहाँ पे आपको यहाँ पे Boult Klarity 3 का काफ़ी बेटर मिल जाता है आपको जो है, और परफेक्टली आपके कान के अंदर यहाँ पे बैठ जाता है। लेकिन यहाँ पे हम जो है देखे जाए तो वेट की तो इसके अंदर आपको जो है ज़्यादा वेट इसके अंदर आपको मिलता नहीं है, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट के साथ यहाँ पे ईयरबड्स यहाँ पे आ जाता है। तो आप लुक देख लीजिए, लुक्स भी आपको काफ़ी बेस्ट मिल जाता है, जिसकी लुक्स के अंदर ऐसे कोई भी दिक्कत नहीं है। कंफर्ट देखे जाए तो हम इस ईयरबड्स के काफ़ी अच्छा मिलता है। और यहाँ पे हम पहन लेते हैं Triggr Apex S2 का, तो यहाँ पे आपको देखे जाए तो किन आपको जो यहाँ पे ठीक से यहाँ पे आपको यहाँ पे कंफर्ट मिलेगा नहीं है, थोड़ा सा इसके कंपैरिजन में जाए तो ओवर टाइट बैठ जाता है, थोड़ा सा लूज बैठना चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं बैठना चाहिए। लेकिन ये जो है ना ओवर टाइट बैठ जाता है इसके कंपैरिजन में जाए तो Boult Klarity 3 का। तो लुक्स यहाँ पे आप देख लीजिए, लुक्स भी उतना बेटर आपको मिलता नहीं है compare to Boult Klarity 3 का। तो साइड के स्टेम जो है ना इसका काफ़ी लुक्स में बेटर मिलता है आपको, डिज़ाइन वगैरह मिलता है। लेकिन इसके अंदर आपको प्लेन सा है, उसके वजह से जो है ना यहाँ पे डिज़ाइन आपको उतना अच्छा मिलता नहीं है। कंफर्ट के बारे में हम बात करी जाए तो Boult Klarity 3 जो है ना काफ़ी बेटर कंफर्ट आपको निकल कर देता है compare to Triggr Apex S2। Connectivity को लेके बात करीजिए तो Boult Klarity 3 के अंदर आपको जो है ब्लूटूथ वर्जन 5.4 के साथ यहाँ पे आ जाता है। आपको रेंज मिलेगी एग्जैक्ट 10 मीटर्स तक की रेंज मिलेगी। और इसके अंदर आपको जो एसबीसी और एएसी कोडेक सपोर्ट देखने मिल जाता है और इसके अंदर आपको जो डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। आप हम जो बात करी जाए तो Triggr Apex S2 का, तो इसके अंदर आपको जो ब्लूटूथ वर्जन 5.3 के साथ आता है, वर्ल्ड वर्जन इसके अंदर आपको मिलता है। और इसके अंदर आपको जो एसबीसी और एएसी कोडेक सपोर्ट इसके अंदर आपको मिलता है और डुअल डिवाइस कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। और आपको रेंज मिलेगी इसकी एग्जैक्ट आपको 1 मीटर्स के अंदर यूज़ करना पड़ेगा।
कनेक्टिविटी के मामले में हम बात करी जाए तो ब्लूटूथ वर्जन काफ़ी लेटेस्ट और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड देने वाला जो है ब्लूटूथ के अंदर, जिसकी Boult Klarity 3 काफ़ी बेटर आपको मिलता है कनेक्टिविटी के अंदर। साउंड क्वालिटी को लेके बात करी जाए तो दोनों ही ईयरबड्स के थ्रू जो मैंने मस्त तरीके से यहाँ पे सुन के देख लिया है। इसको मैंने यहाँ पे म्यूजिक मोड के अंदर डाल के सुन के देख लिया है। tws का मैंने जो है ना यहाँ पे स्पेशल मोड के अंदर डाल के मैंने यहाँ पे सुन लिया है, जिसकी मुझे एक कंफ्यूजन रहा है जिसकी Triggr Apex S2 का म्यूजिक मोड को एनेबल करने के बाद भी आपको जो है नॉर्मल आप यहाँ पे एक म्यूजिक सुन रहे हैं तो उस टाइम आपको क्वालिटी मिल रही है ना, मोड को एनेबल करने के बाद भी जो आपको वैसी आपको साउंड क्वालिटी मिल रही है। साउंड क्वालिटी के अंदर कोई भी चेंजेस देखने के लिए मिलता नहीं है जिसकी मूड को एनेबल करने के बाद म्यूजिक मोड को। Boult Klarity 3 की बात करी जाए तो आपको जो स्पेशल मोड को एनेबल करने के बाद आपको जो साउंड जो ना और थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है, फील आपको होता है इसके स्पेशल मोड को एनेबल करने के बाद। मैंने इसको भी अच्छे से म्यूजिक सुना, इससे भी मैंने म्यूजिक सुना जो मुझे काफ़ी बेटर लगा म्यूजिक के अंदर, जिसकी Boult Klarity 3 जिसके इसका जो ट्रेबल्स वोकल्स इंटरमीडिएट सेपरेशंस जो ना सब क्लियर्स मिलता है। लेकिन यहाँ पे हम जो Boult Klarity 3 की कंपैरिजन में जाए तो इसका थोड़ा सा मुझे यहाँ पे ट्रेबल्स थोड़ा सा अनबैलेंस लगा, जिसकी ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा अनबैलेंस लगा और थोड़ा सा बैलेंस मिलता है आपको जो है। और यहाँ पे हम जो है इसका जो वोकल्स और इंटरमीडिएट सेपरेशंस की बात करिए तो अच्छा मिलता है आपको जो है। साउंड क्वालिटी के अंदर जो है ना आपको ये Boult Klarity 3 काफ़ी बेटर रिस्पॉन्ड आपको निकल कर देता है compare to Triggr Apex S2। को लेके बात करी जाए तो पहले हम बात कर लेते हैं Boult Klarity 3 का। तो इसके अंदर आपको जो फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने मिलता है, जिसके आप जो ना टेन मिनट्स में चार्ज कर लेते हैं तो वन ट्वेंटी मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा और सिंगल चार्ज पर। और ईयरबड्स और केस को वन पॉइंट फाइव चार्जिंग पर लगा देते हैं तो आपको यहाँ पे प्लेबैक टाइम मिल जाएगा फिफ्टी आवर्स का। Triggr Apex S2 की बात करी जाए तो जिसके आप जो ना फाइव मिनट्स में चार्ज कर लेते हैं तो आपको जो टू हंड्रेड मिनट्स का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा सिंगल चार्ज पर। और फुल्ली चार्ज करने के लिए आपको वन पॉइंट फाइव चार्जिंग पर लगाना पड़ेगा, तब जाके आपको जो है सिक्सटी आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा। लेकिन हम दोनों के कंपैरिजन करिए जाए तो आपको बैकअप्स के अंदर ज़्यादा बैकअप्स मिलता है Triggr Apex S2 के अंदर, जिसके इसके अंदर आपको जो है फुल चार्ज पर आपको जो है फिफ्टी आवर्स का दे रहा है और इसके अंदर आपको फुल चार्ज पर आपको यहाँ पे सिक्सटी आवर्स का दे रहा है। जिसकी Boult Klarity 3 जो है ना आपको सिंगल चार्ज पर Boult Klarity 3 जो है ना आपको यहाँ पे 120 मिनट्स का प्लेबैक टाइम दे रहा है और ये आपको सिंगल चार्ज पर 200 मिनट्स का प्लेबैक टाइम यहाँ पे आपको दे रहा है। जिसकी बैकअप्स को लेके देखे जाए तो Triggr Apex S2 का काफ़ी बेटर यहाँ पे बन जाता है compare to Boult Clarity Clarity 3 के अंदर आपको 50 डीबी का हाइब्रिड एएनसी मिल जाती है और इनबिल्ट सिक्स माइक सेटअप इसके अंदर आपको मिलता है। और यहाँ पे हम बात करिए तो Triggr Apex S2 की, तो इसके अंदर आपको जो है फोर माइक मिलता है inbuilt quad M E M S mics with A I A N C मिल जाती है। कि आप दोनों ही जो है ईयरबड्स के थ्रू जो है एक लाइव ऑडियो सैंपल सुन लीजिए।
सो गाइस अभी आप सुन रहे हैं Boult Klarity 3 इसी जो माइक्रोफोन्स के थ्रू जो लाइव ऑडियो क्वालिटी रिकॉर्ड हो रही है, जिसकी इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मेंशन कर लीजिए। अभी आप सुन रहे जो Triggr Apex S2 इसी माइक्रोफोन्स के थ्रू जो ईयरबड्स का लाइव ऑडियो क्वालिटी रिकॉर्ड हो रही है, जिसकी इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मेंशन कर लीजिए। गेमिंग परफॉर्मेंस को लेके बात करी जाए तो यहाँ पे जिसकी Boult Klarity 3 के अंदर आपको यहाँ पे 45 मिली सेकेंड्स की अल्ट्रा लो लेटेंसी मिल जाती है और Triggr Apex S2 की बात करी जाए तो इसके अंदर आपको जो 50 मिली सेकेंड्स की लो लेटेंसी मिल जाती है। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो दोनों के अंदर आपको काफ़ी अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस मिल जाता है, लेकिन ज़्यादा बेटर मिलेगा Boult Klarity 3 के अंदर, जिसके और गोली का फायर साउंड, स्टेप साउंड की बात करी जाए तो वो काफ़ी क्लियर आपको मिल जाएगा। जिसकी इसकी हम देखे जाए तो Triggr Apex S2 इसके अंदर बेटर मिल जाता है, लेकिन आपको जो है रिस्पॉन्स और क्वालिटी मिल जाएगी नहीं है। जिसकी हम देखे जाए तो Boult Klarity 3 के अंदर आपको रिस्पॉन्ड मिल रहा है ना, वैसा आपको मिलेगा नहीं है। इसके अंदर अच्छा मिलता है, थोड़ा सा आपको जो यहाँ पे फट रहा है इसके कंपैरिजन में जाए तो Boult Klarity 3 का। Boult Klarity 3 या Triggr Apex S2 जिसकी आप डेली बाय डेली जिसकी गेमिंग खेल लेते हैं और गाना भी सुन लेते हैं तो आपको एक बेस्ट tws चाहिए होगा, तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा जिसके Boult Klarity 3। बैकअप्स थोड़ी सी इसके कंपैरिजन्स में जाए तो Triggr Apex S2 तो इसका ज़्यादा बैकअप्स मिलता है, इसके थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलेगा आपको, जो है ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और देखी जाए तो और इसका जो कंफर्ट काफ़ी बेटर मिलेगा आपको Boult Klarity 3 का, और यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है, साउंड परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। और इसका मोड को एनेबल करने के बाद स्पेशल मोड को तो आपका जो यहाँ पे बेस जो है ना और थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। लेकिन इसके अंदर आपको जो म्यूजिक मोड को एनेबल करने के बाद पहले आपको सुन रहा था जिसकी साउंड क्वालिटी, वैसे ही आपको जो है मोड को एनेबल करने के बाद आपको सुनने के लिए मिलता है। जिसकी लेना चाहते तो आप Boult Klarity 3 डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल मिल जाएगी। तो आपको थोड़ी सी वीडियो हेल्पफुल हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए, क्योंकि जब इसी तरह का जो टेक ऑफ रिलेटेड कंटेंट लेके आते रहते हैं। और हम मिलते हैं आपको जो नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।